हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सागर और आज हम बात करेंगे 2018 में रिलीज हुई फिल्म Aquaman के बारे में, जो कि डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स की छठवीं मूवी है। इस फिल्म का कहानी थोड़ा बहुत जैक स्नाइडर्स जस्टिस लीग से कनेक्टेड है, तो फिल्म को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझने के लिए प्लीज़ आप हमारी जैक स्नाइडर्स जस्टिस लीग वाली वीडियो को ज़रूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे रेगुलर वीडियोज़ को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियोज़ को लाइक करना और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में एमएसटी के समुद्र किनारे पर एक लाइट हाउस के वहां से कीपर बाहर निकलता है, जिसका नाम थॉमस कैरी होता है, और उसी वक्त वहां पर तूफान चल रहा होता है और उसमें थॉमस को एक लड़की किनारे पर पड़ी हुई दिखने मिलती है और वो उसके पास जाता है और उसे अपने घर लेकर आता है। और फिर वो लड़की उठती है और थॉमस को देखती है और उसे मारने जाती है और तभी टीवी पर समुद्र के नीचे की दुनिया वाला कार्टून चल रहा होता है। तभी वो लड़की अपने हथियार से टीवी को तोड़ देती है और वो लड़की घायल होती है और फिर वो बेहोश हो जाती है और कुछ वक्त के बाद वो उठती है, तब देखती है कि उसके जख्मों पर थॉमस ने मरहम लगाया हुआ होता है और फिर वहीं पर एक फिश टैंक दिखता है, तभी वो उसमें से मछली निकाल कर खाती है और तब वहाँ पर थॉमस आता है और उसे चाय देता है जो कि उसे पसंद आती है। और फिर थॉमस उसे उसके बारे में पूछता है, तब वो बताती है कि उसका नाम एटलांटा है और वो एटलांटिस समुद्र की रानी है। और फिर धीरे धीरे दोनों करीब आने लगते हैं, जिसमें दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। और एटलांटा समुद्र की दुनिया में उसके पिताजी ने उसकी शादी जिससे तय की थी उससे वो खुश नहीं थी, इसलिए भागकर धरती पर आ गई थी। ये चीज़ वो थॉमस को बताती है। और फिर थॉमस और एटलांटा को एक लड़का भी होता है जिसका नाम वो लोग आर्थर रखते हैं और एटलांटा आर्थर को उसकी दुनिया की कहानियाँ सुनाती है, जिसमें वो एक काफ़ी पावरफुल ट्राइडेंट का भी जिक्र करती है। और फिर थॉमस के घर पर कुछ लोग हमला कर देते हैं जो कि एटलांटिस के एडवांस सैनिक होते हैं, जिन्हें एटलांटिस के राजा ने भेजा होता है। और फिर एटलांटा उन सैनिकों से लड़ती है और अपने ट्राइडेंट से सबको खत्म कर देती है। और फिर से वो लोग एटलांटा के लिए आएंगे, इसलिए थॉमस और आर्थर को छोड़कर एटलांटा फिर से समुद्र में जाने वाली होती है, जिससे थॉमस और आर्थर सेफ रहे। और फिर एक दिन वो सूर्योदय के वक्त वापस आएगी, ऐसा वादा कर एटलांटा वहाँ से निकल पड़ती है। और फिर आर्थर बड़ा होकर स्कूल के बच्चों के साथ एक दिन एक्वेरियम में देखने गया होता है, जिसमें आर्थर मछलियों से बात कर रहा होता है और तभी कुछ लड़के उसे तंग करते हैं और फिर एक बहुत ही बड़ी शार्क कांच पर हमला कर देती है और फिर आर्थर उसे शांत होने कहता है और इसी से पता चलता है कि वो काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली बच्चा है। और फिर कहानी कुछ सालों के बाद दिखाई जाती है, जिसमें पानी में एक सबमरीन में कुछ चोर घुसते हैं और वो लोग वहाँ के सब सिपाहियों को मार देते हैं और उन चोरों का लीडर जैसे कैन होता है और वहीं पर उसका बेटा डेविड कैन भी होता है, जिसे ब्लैक मेंटा भी कहा जाता है। और फिर वहीं पर वो लोग सभी लोगों को मार रहे होते हैं, जिसमें जैसे डेविड को थोड़ा गुस्से पर कंट्रोल करने कहता है और उसे अपना खानदानी चाकू भी देता है। और तभी ही सबमरीन को कोई टक्कर दे रहा होता है, जिसमें वो एक आदमी है, ये चीज़ डेविड को पता चलती है और वो आदमी सबमरीन को समुद्र के ऊपर लाता है और डेविड समझ जाता है कि ये कोई आम आदमी का काम नहीं है।
और सबमरीन में काफ़ी ज़्यादा ढासू तरीके से आर्थर एंट्री लेता है और फिर वहाँ पर सब चोरों को मारने लगता है और उस पर गोलियों का कोई असर नहीं होता और फिर जाकर वो सबमरीन में कुछ छुपे हुए सैनिकों को बचाता है और वो लोगों को वो सबमरीन के बाहर निकाल लेता है और तभी ही डेविड आकर आर्थर से लड़ने लगता है, जिसमें आर्थर उसे पछाड़ देता है और फिर जैसे उस पर एक बॉम्ब फेंकता है जिससे आर्थर दूर जाकर गिरता है। लेकिन थोड़ी देर बाद वो फिर से उठता है और एक सलिए को निकाल कर जैसे को मारता है और आर्थर उसे सुधरने कहता है और वहाँ से निकलने लगता है और जैसे उस पर और एक बॉम्ब फेंकता है जो कि आर्थर साइड में धकेल देता है और वहीं पर फटता है और सबमरीन में पानी आने लगता है और तब डेविड अपने पिता को बचाने के लिए आर्थर की मदद मांगता है, लेकिन आर्थर मदद करने से मना करके वहाँ से निकल जाता है और डेविड अपने पिता जैसे के बिना वहाँ से निकलना नहीं चाहता और जैसे डेविड को आर्थर से बदला लेने के लिए कहता है। और फिर जैसे एक बॉम्ब शुरू कर देता है जिसमें दोनों मारे जा सकते हैं और फिर डेविड ना चाहते हुए काफ़ी गुस्से से वहाँ से निकल जाता है और जैसे का बॉम्ब फटता है और वो मारा जाता है और फिर डेविड काफ़ी ज़्यादा गुस्से से अपने शिप को लेकर सबमरीन से निकलता है और दूसरी तरफ Aquaman सभी सैनिकों को बचा लेता है और थॉमस सूर्योदय के वक्त किनारे पर एटलांटा का वेट कर रहा होता है और तब वहाँ पर आर्थर आकर अपने पिता से मिलता है और दोनों बाप बेटे दारू पीने जाते हैं और बातें कर रहे होते हैं, जिसमें आर्थर ने हाल ही में सबमरीन के सैनिकों को बचाया होता है। ये न्यूज़ टीवी पर चल रही होती है जिसमें उसके पिता खुश होते हैं और उसके पिता आर्थर को एटलांटिस को संभालने कहते हैं, जिसमें आर्थर बताता है कि एटलांटिस वालों ने उसकी माँ की जान ली थी और इसी वजह से वो वहाँ पर नहीं जाना चाहता। और फिर वहीं पर कुछ गुंडे आते हैं और वो लोग Aquaman के फ़ैन होते हैं और वो लोग थोड़ी सी पार्टी भी करते हैं और फिर पानी की दुनिया में एटलांटिस दिखाया जाता है जिसमें एक जगह पर ओम दिखता है जो कि एटलांटा का दूसरा बेटा होता है और वो आर्थर का हाफ ब्रदर भी होता है। साथ ही वहीं पर वुल्को भी नजर आता है और वहीं पर दूसरे लोग भी आते हैं जिसमें राजा नेरियस होता है जो कि मेरा का पिता भी होता है। और फिर वो दोनों बात करते हैं जिसमें पहले समुद्र में टोटल सात राजा हुआ करते थे जिसमें से सब अलग हो चुके हैं और धरती के लोग समुद्र को खत्म कर रहे हैं। ये चीज़ ओम नेरियस को बताता है और धरती पर हमला करने की बात करता है जिसमें सात में से चार राज्य तैयार होने चाहिए तभी वो लोग धरती पर हमला कर सकते हैं। ये चीज़ नेरियस उसको बताता है और नेरियस उसके साथ देने के लिए तैयार नहीं होता। तभी वहाँ पर एक सबमरीन से हमला होता है और ओम वहाँ पर नरेश को बचाता है और वो लोग सबमरीन पर हमला करते हैं और फिर ओम सबमरीन को नष्ट कर देता है और इस हादसे के चलते नेरियस इंसानों पर हमला करने के लिए तैयार हो जाता है और धरती पर हमला का एक वादा भी करता है। दूसरी तरफ आर्थर अपने पिता थॉमस को लेकर जा रहा होता है जिसमें उसे मेरा दिखती है और फिर मेरा आर्थर के पास आती है और एटलांटिस आने कहती है, वरना ओम धरती पर हमला करके बहुत लोगों को मार देगा, ये चीज़ बताती है। लेकिन आर्थर वहाँ आने से मना कर देता है और तब आर्थर बताता है कि वो लोगों ने उसकी माँ को मार डाला था और एटलांटिस के लोग कभी भी उसे राजा नहीं मानेंगे, ये चीज़ उसका मानना होता है। और फिर वहीं पर मेरा बताती है कि वोल्को ने उसे भेजा है और उसने एक बहुत ही पावरफुल ट्रीडेंट के बारे में पता लगा लिया होता है और अगर वो आर्थर के पास होगा तो सभी लोग अपने आप उसे राजा मान लेंगे, ऐसा मेरा बताती है। और फिर आर्थर अगर वहाँ पर आया तो सबको मार देगा, ये चीज़ बताता है और वहाँ से निकल जाता है।
दूसरी तरफ ब्लैक मांटा एक सबमरीन में होता है और तब वहाँ पर ओम आता है और ओम ने ही नेरवेस पर हमला करवाया था, ये चीज़ पता चलती है, जिससे वो धरती पर हमला करने के लिए मान जाए। और फिर ओम डेविड को सोने के सिक्के देता है और तब डेविड ओम से Aquaman मांगता है और फिर वहाँ से ओम चला जाता है। और दूसरी तरफ थॉमस और आर्थर अपने घर जा रहे होते हैं, तब वहाँ पर सुनामी आ रही होती है जिसमें किनारे की सब चीज़ें तबाह हो रही होती है। और फिर एक शक्ति आर्थर को काफ़ी दूर फेंक देती है और फिर वो अपने पिताजी को बचाने के लिए जाता है, जिसमें मेरा उसके पिताजी को बचा रही होती है। और फिर आर्थर अपने पिता को उनकी गाड़ी से निकालता है और फिर मेरा उसके शरीर से पानी निकालती है और फिर थॉमस जाग जाते हैं और फिर आर्थर मेरा का शुक्रिया मानता है और ओम ने समुद्र में फेंका हुआ इंसानों का सारा कचरा फिर से धरती पर छोड़ दिया होता है। और ये चीज़ न्यूज़ में भी आने लगती है, जिससे दुनिया में हर एक किनारे पर कचरा फैला हुआ होता है और जिसमें न्यूज़ में हमें एक आदमी दिखता है जिसका नाम डॉक्टर स्टीफन शिन होता है और उसका मानना होता है कि ये एटलांटिस ने किया है, लेकिन लोगों को उसकी बात पर भरोसा नहीं होता। और फिर एक जगह पर मेरा और आर्थर दिखते हैं और वो लोग वहीं पर आर्थर मेरा को वोल्को ने उसे दी हुई ट्रेनिंग के बारे में बताता है, जिसमें वोल्को आर्थर को तैरना सिखाता है और आर्थर को उसकी शक्तियाँ समझाता है, जिसमें वो पानी में बात कर सकता है और अंधेरे में भी देख सकता है। और फिर आर्थर काफ़ी तेज़ी से तैरना सीखता है। वोल्को को एटलांटा ने आर्थर को ट्रेन करने भेजा था, जिससे इस वक्त आने पर वो राजा बन सके। और फिर आर्थर अपनी माँ से मिलना चाहता है, तब वोल्को उसे तैयार होने पर मिलवाएगा, ये चीज़ बताता है। और फिर समुद्र में आर्थर और मेरा एक जगह पर आते हैं और दोनों एक शिप में बैठ जाते हैं और दोनों एटलांटा जाने निकल पड़ते हैं, जिसमें वो दुनिया काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होती है। और वो लोग एटलांटिस पहुँचते हैं, जिसमें वो लोग लाइन से जा रहे होते हैं और अगर किसी ने भी लाइन से दूर जाकर अंदर जाने की कोशिश की तो सिपाही और लेज़र उन्हें ख़त्म कर देगी, ये चीज़ मेरा आर्थर को बताती है। और फिर दोनों एटलांटा में दाखिल होते हैं, जिसमें वो काफ़ी खूबसूरत शहर होता है और वहीं से उनकी शिप आगे बढ़ रही होती है, जिसमें एटलांटिस काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो चुका होता है, ये चीज़ पता चलती है। और फिर वो लोग आगे एक खंडर में जाते हैं, जिसमें वहाँ पर वोल्को मिलता है और आर्थर वोल्को को बताता है कि आज खुश तो बहुत होगे तुम, क्योंकि हमेशा से तुम मुझे एटलांटिस लाना चाहते थे। और फिर वोल्को ऑर्म और नर्वस मिलकर बाकी राज्यों को धरती पर हमला करने के लिए मना रहे, ये चीज़ आर्थर और मेरा को बताता है। और ओम को रोकने के लिए आर्थर को ओम की जगह पर राजा बनना पड़ेगा, ये चीज़ भी बताता है, जिसमें आर्थर राजा बनने से मना कर देता है, जिसमें मेरा और वोल्को उसे समझाते हैं और बताता है कि अगर आर्थर के पास ट्रिडेंट होगा तो ही सब उसे अपना राजा मान लेंगे। और वहीं पर आर्थर बताता है कि उसके पास ट्रिडेंट है और वहीं पर वोल्को बताता है कि वो जिस ट्रिडेंट की बात कर रहा है वो एकलौता है और वो राजा एटलांट का ट्रिडेंट है, जिसे पोसाइडन के लोहे से बनाया गया है। और एटलांट के राजा उस ट्राइडेंट से पूरे समुद्र पर राज करते थे, जिसमें वोल्को बताता है कि पहले पूरी धरती पर एटलांट राजा का राज हुआ करता था और वहाँ पर वो लोग काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड हो रहे होते हैं और उनकी आगे जाने की इच्छा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसमें वो लोग ट्रिडेंट की शक्तियाँ खींचने लगते हैं और जिसके चलते वो लोग तबाह हो जाते हैं और पूरी धरती समुद्र के अंदर आने लगती है, जिसमें ट्रिडेंट की शक्तियों से उन लोगों में बदलाव आने लगे। कुछ लोग पानी में रहने लगे, जिसमें वो लोगों के शरीर में बदलाव आए, फिर कुछ एडवांस्ड हो गए और कुछ जानवर बन गए। और राजा एटलांट ये चीज़ से काफ़ी ज़्यादा दुखी थे, इसलिए वो एक राज्य में जाकर बैठ गए थे और उस राज्य को लॉस्ट किंगडम कहा जाता है क्योंकि उस राज्य को और किंग एटलांट को बाद में किसी ने नहीं देखा होता। और उस ट्रिडेंट को ढूंढने के लिए वोल्को को एक मशीन मिलता है, लेकिन वो खुल नहीं रहा होता और उस पर कुछ रेगिस्तान की निशानियां होती है, इसलिए वोल्को आर्थर को रेगिस्तान में मशीन को खोलने की जगह पर जाने की बात करता है, जिससे आर्थर उस ट्रिडेंट को ढूंढकर अपने पास रख सके। और फिर उस जगह पर ब्लास्ट होता है और वहाँ पर एटलांटिस सैनिक आते हैं और वो लोग आर्थर को पकड़ लेते हैं, जिसमें वो लड़ता है और वोल्को और मेरा छुपे हुए होते हैं और वहीं पर मेरा वो मशीन ले लेती है। और फिर उस जगह पर स्पेशल सैनिक आते हैं और वो लोग आर्थर से लड़ने लगते हैं, जिसमें वो लोग काफ़ी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी के हथियारों से लड़ते हैं और इसी वजह से आर्थर घायल हो जाता है। और फिर उसे राजा के सामने सभा में बांध कर लाया जाता है, जिसमें ओम उसे पहचानता रहता है कि वो उसका भाई है और वो आर्थर को अपनी माँ के एटलांटा की मौत के लिए जिम्मेदार बताता है। और वहीं पर आर्थर आर्म को लड़ने के लिए कहता है, जिसमें ओम धरती पर हमला करने की बात करता है और फिर ओम आर्थर से लड़ने तैयार हो जाता है, जिसमें वो राजा बनने के लायक है कि नहीं ये चीज़ भी वो सबको बताना चाहता है। और फिर एक जगह पर आर्थर तैयार हो जाता है और तब वहाँ पर वोल्को आता है और उसे बताता है कि पानी के अंदर ओम को आर्थर नहीं हरा सकता। और फिर आर्थर को वोल्को के साथ की ट्रेनिंग याद आती है, जिसमें वोल्को उसकी माँ का ट्रिडेंट उसे देता है और फिर आर्थर लड़ना सीख रहा होता है। और फिर वोल्को ट्रिडेंट से हर वार को रोकने की टेक्निक भी आर्थर को सिखाता है। और फिर आर्थर अपनी माँ से मिलने की बात करता है, जिसमें वोल्को बताता है कि थॉमस और आर्थर की जान बचाने के लिए एटलांटा फिर से एटलांटिस चली गई थी और फिर उसके पिताजी की मर्जी से उसकी शादी दूसरी जगह पर हो जाती है और फिर उसका भाई ओम पैदा होता है। और फिर ओम के पिता को आर्थर के बारे में पता चलता है, तब ओम के पिता एटलांटा को मरवा देते हैं और ये चीज़ पता चलने पर आर्थर भड़क कर लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और फिर असल वक्त में भी वो तैयार होता है। और दूसरी तरफ ओम मेरा को एटलांटा का कंगन देता है और ओम मेरा से शादी करने वाला होता है। और ओम अपनी माँ एटलांटा से काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है, ये चीज़ वो मेरा को बताता है। और फिर वहाँ पर आर्थर लड़ने के लिए वोल्को के साथ आता है और आर्थर और ओम लड़ने तैयार होते हैं। और तब ओम एक समुद्री जीव के बारे में आर्थर को बताता है जिसका नाम काराथिन होता है और वो समुद्र का सबसे बड़ा जीव होता है। और ओम उसके जैसा ये चीज़ वो आर्थर को बताता है। और आर्थर हमेशा अपने छोटे भाई से मिलना चाहता था, लेकिन अब उसके बुरे बर्ताव के चलते वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में ये चीज़ उसे बताता है। और फिर ओम आर्थर को उसकी माँ के मौत के लिए जिम्मेदार बताता है और इसी से वो धरती को तबाह करने की बात करता है और आर्थर उसे रोकने की धमकी देता है। और फिर आर्थर और ओम अखाड़े में लड़ने आते हैं, जिसमें सब ओम के दीवाने होते हैं। और फिर ऑक्टोपस ढोल बजाकर लड़ाई की शुरुआत करता है और दोनों लड़ते हैं, जिसमें दोनों काफ़ी ज़्यादा पहुँचे हुए योद्धा होते हैं। और फिर ओम आर्थर को पछाड़ रहा होता है और फिर आर्थर अपने दाव पेच से लड़ने लगता है। दूसरी तरफ मेरा लड़ाई देखते देखते निकल पड़ती है और वहीं पर दोनों भाई लड़ रहे होते हैं, जिसमें ओम आर्थर को उसकी माँ का दिया हुआ ट्राइडेंट तोड़ देता है, जिससे आर्थर काफ़ी ज़्यादा दुखी होता है और ओम आर्थर को मारने वाला होता है। तब उसी वक्त उस पर कोई हमला करता है और उसके आसपास का पानी हटा देता है, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। और वहीं पर मेरा आकर आर्थर को लेकर शिप में भाग जाती है, जिसमें दूसरे शिप्स उस पर हमला करते हैं, लेकिन वो उनसे बचकर भाग रही होती है। और फिर वहाँ पर ओम भी अपना शिप लेकर आता है और फिर लेज़र से मेरा के शिप पर हमला होता है और ओम भी उसी वक्त हमला कर रहा होता है और शिप तबाह होने कर लावा में गिरता है। और वहीं पर आर्थर और मेरा शिप से निकलकर एक शार्क के मुंह में छुप जाते हैं और ओम शिप को तबाह होते हुए देखता है। और मेरा आर्थर के मछलियों से बात करने की वजह से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होती है और फिर मछली उन्हें एक रेगिस्तान के किनारे पर छोड़ देती है और फिर दोनों एक प्लेन में होते हैं, जिसमें मेरा फिर से नहीं जा सकती ये चीज़ बताती है, जिसमें वो ओम से प्यार नहीं करती होती और ये चीज़ आर्थर को बताती है। और मेरा के पास एक ट्रैकर लगाया होता है, ये चीज़ ओम का आदमी उसे बताता है और उसे पता चलता है कि मेरा और आर्थर बच गए और फिर ओम दोनों को पकड़ने के लिए सैनिकों को कहता है और मेरा रेगिस्तान में सही जगह पर पहुंचने वाली होती है, तब वो प्लेन से कूद पड़ती है और फिर आर्थर भी उसके पीछे कूद पड़ता है और दोनों रेगिस्तान में जाकर गिरते हैं और फिर मेरा आगे बढ़ती है। और दूसरी तरफ डेविड को ओम अपने सैनिकों के साथ एटलांटिस के काफ़ी एडवांस हथियार भेजता है और मेरा और आर्थर को मारने के लिए कहता है और सैनिकों को अपने साथ लेकर जाने कहता है। और डेविड हथियारों को और भी ऑपरेट करता है और एक सूट बनाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है। और रेगिस्तान में मेरा और आर्थर एक जगह पर पहुंचते हैं, जिसमें मेरा और आर्थर रेत के अंदर घुसकर एक खुफिया खोए हुए शहर में पहुंचते हैं और दोनों एक खंडर में जाते हैं और वहां पर ट्रेडेंट के होने का सबूत मिलता है। और एक जगह पर वो लोग एक मशीन को रखते हैं, लेकिन वो शुरू नहीं होता और वो जगह रेगिस्तान के पहले समुद्र हुआ करती थी, ये चीज़ मेरा को याद आती है और वो आर्थर के मुंह से पसीना खींचती है और मशीन पर छोड़ती है और वो मशीन शुरू हो जाता है। और वहीं पर एटलांट राजा का होलोग्राफिक सामने आता है, जिसमें एटलांट बताता है कि उसका असली वारिस ही ट्रिडेंट को ढूंढ सकता है और वारिस को खुद को साबित भी करना होगा और जिस जगह पर दुनिया खत्म होती है वही जगह पर ट्रिडेंट मिलेगा, ये चीज़ बताकर एटलांट वहाँ से चले जाते हैं और फिर मशीन बंद हो जाता है और फिर मेरा उस मशीन को तोड़ देती है और फिर उसी जगह पर एक बोतल में उन्हें एक नक्शा मिलता है, जिससे वो लोग समुद्र के किनारे सिटी सिलिया में पहुंचते हैं और वहीं पर मेरा फूल देखती है और उसे खाने लगती है और फिर मेरा बच्चों को करतब दिखाती है और फिर मेरा और आर्थर नक्शे वाली जगह पर जाने निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ ओर्म और नर्वस जाकर फिशरमैन राजा से मिलते हैं और धरती पर हमला करने के लिए मनाते हैं, जिसमें वो मना कर देता है और फिर ओर्म राजा को मार देता है और राजकुमारी को अपने साथ होने कहता है। दूसरी तरफ सिलिया में एक मूर्ति को मेरा और आर्थर ढूंढ लेते हैं और उन्हें ट्रेडेंट के पास जाने की दिशा मिल जाती है और फिर उसी वक्त वहां पर हमला होता है और ब्लैक मेंटा अपने सूट में समुद्र के सैनिकों के साथ सामने आता है और ब्लैक मेंटा अपने लेजर से आर्थर को घायल करता है और फिर आर्थर उससे लड़ता है और दूसरी तरफ मेरा सैनिकों से लड़ रही होती है और फिर वो भागने लगती है और आर्थर को पता चल जाता है कि ब्लैक मेंटा असल में डेविड ही है और अब वो बदला लेने आया है और आर्थर उसे फेंक देता है और फिर वहीं आकर दोनों लड़ते हैं और फिर वहीं पर ब्लैक मेंटा आर्थर को बताता है कि समुद्र वाले मेरा को ट्रैक कर सकते हैं और फिर मेरा भाग रही होती है, जिसमें सैनिक उसे पकड़ने जाते हैं और उन पर हमला करते हैं और ब्लैक मेंटा से आर्थर बच रहा होता है और फिर आर्थर लोगों को बचा रहा होता है। तब वहाँ ब्लैक मेंटा उसे मारता है और दोनों लड़ते हैं, जिसमें आर्थर उसे पछाड़ देता है और सैनिक मेरा को पकड़ने जाते हैं, जिसमें वो शराब के नोकीले हथियार बनाकर सैनिकों पर छोड़ देती है और उन्हें मार देती है। और आर्थर भी एक गोला फेंककर ब्लैक मेंटा को मारता है और उसे समुद्र में फेंक देता है और फिर वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो चुका होता है। तब वहाँ पर मेरा आती है और मेरा समझ जाती है कि ओर्म ने उसे दिया हुआ कड़े से ही वो लोग उसे ट्रैक कर रहे हैं और फिर वो उस कड़े को तोड़ देती है। और फिर आर्थर और मेरा समुद्र में एक बोट से ट्रिडेंट की दिशा में जा रहे होते हैं, जिसमें आर्थर उठता है और ब्लैक मेंटा के बारे में मेरा को बताता है। और ट्रिडेंट की ओर जाते वक्त रास्ते में उनका सामना ट्रेंच से होने वाला होता है, ये चीज़ मेरा बताती है। और आर्थर को पता होता है कि उसकी माँ को मारने के लिए ट्रेंच के पास ही छोड़ा गया था और ट्रेंच काफ़ी खतरनाक है और आर्थर फिर से राजा बनना नहीं चाहता, ये चीज़ मेरा को बताता है और मेरा उसे काबिल है ये चीज़ उसे बताती है और ट्रेंच की ओर जाने के लिए मना लेती है। और फिर ओम वोल्को को गद्दार घोषित करके उसे जेल में डालने का ऑर्डर देता है। और मेरा और आर्थर की बोट तूफान से गुजर रही होती है और वहीं पर एक ट्रेंच आता है और आर्थर उससे लड़ता है और मेरा उसे फेंक देती है और फिर वहीं पर दूसरे ढेर सारे ट्रेंच आते हैं और आर्थर और मेरा उनसे लड़ रहे होते हैं, जिसमें वो लोग रोशनी से डरते हैं, ये चीज़ आर्थर और मेरा को पता चलती है और वो लोग एक रोशनी लेकर पानी में कूदते हैं, जिसमें ढेर सारे ट्रेंच उन पर हमला करते हैं और फिर नीचे जाकर वो लोग भागते हैं, जिसमें लाखों की संख्या में ट्रेंच उनके पीछे आते हैं और फिर उन्हें एक तूफान दिखता है, जिसमें वो लोग ट्रेंच से बचने के लिए घुस जाते हैं और तूफान में काफ़ी ज़्यादा अंदर जाने के बाद दोनों एक खोए हुए राज्य में पहुंच जाते हैं, जिसमें मेरा को कोई एक शार्क से बचाकर किनारे पर लाता है और फिर आर्थर भी वहां पर आ जाता है और मेरा को एटलांटा ने बचाया होता है और फिर आर्थर एटलांटा को देखता है और एटलांटा अपने बेटे को पहचान लेती है और फिर दोनों माँ बेटे मिलते हैं और फिर एटलांटा बताती है कि ट्रेंच के पास उसे मरने के लिए छोड़ा गया था और ट्रेंच से लड़ते लड़ते वो इस जगह पर पहुंच गई थी और इस जगह से बाहर निकला नहीं जा सकता। और फिर एटलांटा आर्थर से माफ़ी मांगती है और फिर आर्थर बताता है कि समुद्र किनारे पर थॉमस रोज एटलांटा का इंतज़ार करता है और फिर एटलांटा बताती है कि सिर्फ ट्रिडेंट से ही यहाँ से निकला जा सकता है और उसकी रखवाली कैराथियन करता है, इसलिए वो उसे नहीं ले पाई। और फिर आर्थर ट्रिडेंट को लेने के लिए जाता है और मेरा और एटलांटा को वहीं पर छोड़ देता है और समुद्र के काफ़ी अंदर वो किंग एटलांट्स को ट्रिडेंट पकड़े हुए देखता है और फिर आर्थर के पीछे से कैरेथिन आती है और आर्थर पर हमला करती है और फिर आर्थर उससे बच रहा होता है और फिर आर्थर उससे बात करने लगता है, जिसमें कैरेथियन शॉक हो जाती है क्योंकि सिर्फ राजा एटलान ही उससे बात कर सकते थे। और फिर आर्थर दुनिया को बचाने के लिए ट्रिडेंट लेने आया है, ये चीज़ उसे बताता है। और फिर कैरेथियन किंग एटलान से ट्रिडेंट लेने कहती है क्योंकि किंग एटलान का असली वारिस ही किंग एटलान की मजबूत पकड़ से ट्रिडेंट छीन सकता है। और फिर आर्थर राजा के पास जाता है और ट्रिडेंट को पकड़ता है और उसे ले लेता है और इसी के साथ किंग एटलांट की और ट्रिडेंट की शक्तियाँ आर्थर में आ जाती है और वो समुद्र के सभी जीवों के साथ एक साथ कनेक्ट हो जाता है। और फिर झरने से आर्थर पहली बार Aquaman के फुल कॉस्ट्यूम में ट्रिडेंट के साथ बाहर आता है।
और समुद्र के अंदर ब्राइन के राज्य पर ओर्म और नेरियस हमला करने वाले होते हैं, जिसमें ब्राइन की सेना भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। और फिर एटलांटिस और ब्राइन की लड़ाई होती है, जिसमें काफ़ी अलग ही तरह के समुद्री जीव लड़ते हैं। और फिर ओर्म उन्हें ख़त्म कर रहा होता है और ओर्म जाकर ब्राइन के राजा को मारने वाला होता है। तब वहाँ पर एक जीव आकर उसे दूर फेंक देता है और वो जीव सामने आता है और सभी सैनिकों को मार देता है और वो कैरेथियन होता है और उसके ऊपर Aquaman होता है और उसका ट्रेडेंट देखकर वोल्को खुश होता है। और फिर कैरेथियन सभी सैनिकों को मार रहा होता है और फिर Aquaman सभी जानवरों को साथ ही कंट्रोल करता है और फिर सब जानवर सैनिकों को मारने लगते हैं और फिर Aquaman पर ओर्म हमला करता है जिसमें वो गिरता है और फिर मेरा Aquaman के पास आती है और बताती है कि ओम से धरती पर लड़े जिससे ओम उसे हरा नहीं पाएगा। और फिर मेरा Aquaman को किस करती है और अपने प्यार को कबूल करती है और फिर वहाँ से चली जाती है। और फिर आर्थर एक जीव पर बैठता है और ट्रेंच की आर्मी से एटलांटिस आर्मी पर हमला करता है और ये चीज़ नेरेस देख लेता है और उसके पास ट्रेंच है, ये चीज़ मेरा उसे बताती है और फिर ना चाहते हुए वो उसे अपना राजा मान लेता है। और फिर Aquaman और ओम सामने आते हैं और Aquaman ओम को एक सबमरीन के ऊपर लाता है और सभी राज्यों के लोग भी ऊपर आते हैं और दूसरी तरफ मेरा जाकर वोल्को को छुड़ाती है और वोल्को बताता है कि यही Aquaman का मौका है जिससे वो खुद को असली राजा साबित कर सकता है। और फिर सबमरीन पर ओम और Aquaman लड़ते हैं जिसमें ओम Aquaman को धो देता है और फिर ओम Aquaman को मारने जाता है। तब वोल्को ने सिखाई हुई ट्रिक से Aquaman ट्रिडेंट को घुमाने लगता है जिससे वो ओम को रोक देता है और फिर ओम का हथियार तोड़ देता है और फिर उसे मारने जाता है, लेकिन वो उसे मारता नहीं है। और फिर वहीं पर एटलांटा आ जाती है और उसे देखकर ओम शांत हो जाता है और ओम एटलांटा से मिलता है और वो बताती है कि आर्थर ने उसे बचाया है और फिर ओम को शांत होने कहती है। और फिर वहीं पर वोल्को अपनी आर्मी लेकर आता है और सब एटलांटा के सामने झुक जाते हैं और फिर सैनिक ओम को बंदी बनाकर लेकर जाते हैं और अब सब Aquaman को सारे समुद्र का बादशाह बनाते हैं और फिर सभी जीव उसके सामने झुकते हैं। और दूसरी तरफ थॉमस सूर्योदय के वक्त एटलांटा के इंतजार के लिए किनारे पर जा रहा होता है और तभी उसी वक्त उसे एटलांटा किनारे पर दिखती है और दोनों मिलते हैं। और फिर एटलांटिस में Aquaman दिखता है और समुद्र से वो बाहर आता है और इसी के साथ डायलॉग सुनने मिलता है कि दुश्मनों का उड़ा दूं मैं चैन क्योंकि मैं हूँ Aquaman. और इसी के साथ ये फिल्म खत्म होती है। फिल्म के क्रेडिट सीन में ब्लैक मैंटा डॉक्टर स्टीफन शिन को घायल अवस्था में पानी में मिलता है और फिर वो उसका इलाज करते हैं, जिसमें स्टीफन एटलांटिस लोगों की खोज कर रहा होता है लेकिन उनके खिलाफ उसे कोई भी सबूत नहीं मिला होता। ये चीज़ डेविड देखता है और स्टीफन ब्लैक मैंटा के सूट को देख रहा होता है, जिसमें डेविड उसे ये नहीं करने कहता है और फिर सूट से एक धमाका होता है और स्टीफन को ये एटलांटिस टेक्नोलॉजी है ये चीज़ पता होती है और वो डेविड को इसके बारे में पूछता है। तब डेविड उसे बताने का वादा करता है और स्टीफन को Aquaman तक पहुंचने का रास्ता पूछता है और इसी के साथ ये क्रेडिट सीन खत्म होता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डीसी एक्सटेंडेड यूनिवर्स के साथ साथ दूसरी मूवी सीरीज की भी एक्सप्लेन वीडियो देखने मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उन्हें देखना ना भूलें। और इसी के साथ हमारा वीडियो खत्म होता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, एम करते हैं एक हज़ार लाइक्स। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और आप तो कौन सी दूसरी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हो ये आप मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताएं और आप हमारे दूसरे वीडियोस भी देख सकते हो। और अगर आपको मेरा काम पसंद आया तो प्लीज़ आप मुझे instagram पर फॉलो करना ना भूलें।
मेरा आईडी है फ्रेश मोजो इंडिया।